Welcome to Study Go with Zeenat. For more videos, subscribe the channel and for latest update, follow us on Telegram and Instagram. अगर आपको इस सब्जेक्ट की सारी वीडियोस चाहिए तो वो सारी वीडियो एक ही प्लेलिस्ट में मिलेंगी। उस प्लेलिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार आप जरूर चेक कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्राइम की definition, essential element and stages. पूरा क्राइम के बारे में अच्छे से, क्राइम क्या होता है, क्या DEFINITION है इसकी, क्या एसेंशियल एलिमेंट है, ये सब विद STAGES हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए क्रिमिनल लॉ, क्रिमिनोलॉजी या फिर पिनोलॉजी, इन सब की अगर स्टडी की जाती है तो इस चीज़ को हम कहते हैं क्रिमिनल साइंस। तो सबसे पहले अगर हम बात करें क्राइम की DEFINITION की, तो as per section 40 of IPC ये कहा गया है कि हर वो एक्ट, हर वो ओमिशन जो कि IPC के तहत क्या है, पनिशेबल है, वो क्या है, ऑफेंस है। मतलब कुछ किया जाना या फिर कुछ ना किया जाना, अगर IPC के तहत पनिशेबल है तो वो क्या है, वो ऑफेंस है। एक्ट और ओमिशन के बारे में थोड़ी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी सेक्शन नंबर 33 ऑफ IPC में ही, इसको आप लिंक करके पढ़ सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें सेक्शन 2N of CrPC, यहाँ पर भी सेम ही बात की गई है। यहाँ पर ये कहा गया है कि कोई एक्ट या फिर कोई ओमिशन, कुछ किया जाना या फिर कुछ ना किया जाना जो कि IPC के तहत क्या है, पनिशेबल है, या फिर किसी अदर लॉ जो कि for the time being enforcement में है उसके तहत क्या है, पनिशेबल है, तो वो चीज़ें क्या हैं, वो चीज़ें ऑफेंस की कैटेगरी में आती हैं। जैसे कि मोटर व्हीकल एक्ट वगैरह हो गए, जो अलग अलग एक्ट बनाए गए हैं, जो अलग अलग लॉ बनाए गए हैं, उनके तहत जो ऑफेंसेस बताए गए हैं उनको भी यहाँ पर कहा गया है कि वो एक्ट, वो ओमिशन जो कि अदर लॉ के तहत फॉर the time being जो एनफोर्समेंट में है उनके तहत अगर कोई एक्ट या फिर ओमिशन क्या है, पनिशेबल है, तो वो भी क्या है, ऑफेंस की कैटेगरी में आता है। ऐसा कहा गया है सेक्शन 2N of CrPC में। इन डेफिनेशंस के अलावा कई ऐसे जूरिस्ट हैं जिन्होंने अपने तरीके से क्राइम को डिफाइन किया है। तो सबसे पहले नाम आता है ब्लैक स्टोन का। तो प्री में आपके क्वेश्चन ऐसे आता है कि crime is the public wrong, ये किसने कहा है? तो इसका आंसर है ब्लैक स्टोन ने। ब्लैक स्टोन ने क्राइम को पब्लिक रॉन्ग की टर्म्स में डिफाइन किया है। इन्होंने कहा है कि क्राइम फॉरबिड और कमांड करने वाला जो पब्लिक लॉ है, यानी कि निषिद्ध या फिर समादेशित करने वाली जो सार्वजनिक विधि है, उसके वायलेशन में अगर कोई एक्ट या फिर कोई ओमिशन किया जाता है तो इस चीज़ को हम कहते हैं क्या, क्राइम। इस चीज़ को हम कहते हैं अपराध, ऐसा कहा है ब्लैक स्टोन ने। यानी कि तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ब्लैक स्टोन ने कहा है कि क्राइम क्या है, पब्लिक रॉन्ग है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें स्टीफन की, तो स्टीफन ने भी क्राइम को डिफाइन किया है। प्री में ये आता है कि किसने ये कहा है कि क्राइम मॉरल रॉन्ग है, तो इसके लिए आप टिक लगाओगे स्टीफन के ऊपर। तो स्टीफन ने कहा है कि क्राइम सिर्फ और सिर्फ पनिशेबल नहीं है लॉ के द्वारा ही, बल्कि ये जो सोसाइटी के मॉरल सेंटिमेंट्स होते हैं उनको भी ये रिवॉल्ट करता है, उनके लिए भी ये घिनौना है। तो इस तरीके से स्टीफन ने क्राइम को मॉरल रॉन्ग की टर्म्स में डिफाइन किया। इसके बाद एक और जूरिस्ट हैं जिनका नाम है कैनी। इन्होंने कहा कि क्राइम क्या है, एक पनिशेबल चीज़ है, मतलब जिसके लिए पनिशमेंट मिलती है वो चीज़ क्या है, क्राइम है, और इससे बचने का कोई तरीका नहीं है, पनिशमेंट मिलेगी ही मिलेगी, यानी कि ये किसी प्राइवेट पर्सन के द्वारा रिमिसेबल नहीं है। अगर इसको रेमिट कर सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ क्या है, सोवरेन है, वो सिर्फ और सिर्फ स्टेट है, सिर्फ और सिर्फ ये राज्य के द्वारा ही क्षम्य है, अदरवाइज किसी प्राइवेट पर्सन के द्वारा ये क्षम्य नहीं है। तो ये कहा कैनी ने। इनकी ये जो DEFINITION है इसको हम सत्य नहीं कह सकते हैं, इसमें मतलब कुछ त्रुटियां हैं। लाइक जैसे कि आपने बहुत सारे प्रोविजंस पढ़े होंगे, सीआरपीसी में आपने पढ़ा होगा प्ली बार्गेनिंग वाला प्रोविजन, और सीआरपीसी में कंपाउंडेबल ऑफेंसेस की लिस्ट दी गई है जिसमें IPC के कुछ ऑफेंस को बताया गया है कि ये कंपाउंडेबल है जिनको ड्रॉप किया जा सकता है। तो यहाँ पर पार्टीज क्या कर सकती हैं, आपस में समझौता करके जो क्राइम है उसके लिए समझौता कर सकती हैं, आपस में ही चीज़ को सुलझा सकती हैं। न्यायालय को इसमें हस्तक्षेप करने की जरूरत नहीं है। बिना न्यायालय के हस्तक्षेप के, बिना सोवरेन के हस्तक्षेप के जो पार्टीज हैं वो खुद ही आपस में सुलह कर सकती हैं। तो इस तरीके से ऐसा कहना गलत है कि जो ये क्राइम है ये पनिशेबल चीज़ तो है, ये तो सही बात है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ सोवरेन के द्वारा रिमिसेबल है, मतलब इसके लिए सोवरेन ही क्या कर सकता है, आपको क्षमा दे सकता है, राज्य ही इसके लिए आपको क्षमा दे सकता है। ऐसा नहीं है अगर पार्टीज आपस में सुलह कर लेते हैं, कुछ ऐसे ऑफेंस हैं जिनके लिए आप आपस में सुलह कर सकते हैं, फिर वो क्या हो जाएंगे, समझौते के तहत सुलझ जाएंगे, क्षम्य हो जाएंगे। तो इस तरीके से इनकी DEFINITION में ये कमी है। अब अगर हम बात करें नेक्स्ट DEFINITION की, जो कि हमें मिली है ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी से, यहाँ पर ये बताया गया है कि क्राइम वो एक्ट है जो कि लॉ के द्वारा पनिशेबल है, जिसके ऊपर स्टैट्यूट के तहत रोक लगाई है, फॉरबिडन है स्टैट्यूट के द्वारा, जो कि पब्लिक वेलफेयर, सार्वजनिक कल्याण के लिए क्या है, इंजूरियस है, हानिकारक है, जो कि लोकहित के लिए हानिकारक है। वो एक्ट जो कि दंडनीय है, किसी अधिनियम के द्वारा निषिद्ध है और लोकहित के लिए हानिकारक है, क्या है, क्राइम है। ये कहा गया है ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी में। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि क्राइम क्या है। क्राइम एक अनलॉफुल एक्ट है जो कि पनिशेबल है बाय the state और by any lawful authority. A crime और an offence is an act which is harmful not only to the person, ठीक है, वो एक्ट जो सिर्फ और सिर्फ पर्सन के लिए ही हार्मफुल नहीं है, but also to the community and society और स्टेट, इन सब के लिए जो हार्मफुल एक्ट है, जो कि स्टैट्यूट के द्वारा फॉरबिडन है, जो कि पनिशेबल बाय लॉ है, वो क्या है, वो क्राइम है। तो इस तरह से कोई भी अनलॉफुल एक्ट जो कि लॉ के द्वारा पनिशेबल है, फॉरबिडन बाय स्टैट्यूट है, यानी कि अधिनियम के तहत क्या है, निषिद्ध है, और पब्लिक वेलफेयर के लिए क्या है, इंजूरियस है, लोक हित के लिए हानिकारक है, तो वो क्या है, क्राइम है। तो ये है आपकी क्राइम की DEFINITION. क्रिमिनल लॉ के तीन फंडामेंटल प्रिंसिपल है। पहला प्रिंसिपल ये है कि कोई एक्ट क्राइम नहीं माना जाएगा जब तक कि वो एक क्राइम के रूप में किसी पर्टिकुलर लॉ के तहत पनिशेबल नहीं है। नेक्स्ट, कोई भी पर्सन बिना लॉफुल अथॉरिटी के पनिश नहीं किया जाएगा। मतलब जैसे कि बोलते हैं ना, कानून आप अपने हाथ में ना लो, तो वो इसलिए बोलते हैं कि बिना लॉफुल अथॉरिटी के आप कानून हाथ में नहीं ले सकते हैं, किसी पर्सन को पनिश नहीं कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट यह है कि अगर कोई एक्ट किसी लॉ के इनैक्ट होने से पहले अगर किया गया था, तो जैसे ही लॉ इनैक्ट हुआ तो उस एक्ट के लिए पनिशमेंट नहीं दी जाएगी। तो ये तीन फंडामेंटल प्रिंसिपल हैं क्रिमिनल लॉ के। As per the Wolfender committee, crime के चार इसेंशियल एलिमेंट होते हैं। पहला इसेंशियल एलिमेंट होता है ह्यूमन बीइंग, दूसरा इसेंशियल एलिमेंट होता है गिल्टी इंटेंशन यानी कि मेंसरिया, तीसरा इसेंशियल एलिमेंट होता है एक्ट या फिर ओमिशन, जिसे आप कह सकते हैं एक्टस रिनस, एंड चौथा इसेंशियल एलिमेंट होता है हार्म या फिर इंजरी। तो ये आप नोट कर लेना। बारी बारी से अब हम इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे हर एक इसेंशियल एलिमेंट को। क्राइम का पहला इसेंशियल एलिमेंट है ह्यूमन बीइंग। ह्यूमन बीइंग को कहीं पर IPC में डिफाइन नहीं किया गया है, बट IPC के सेक्शन नंबर 10 में मैन एंड वीमेन की DEFINITION दी गई है। कहा यह गया है कि मैन का मतलब होता है कोई भी मेल ह्यूमन बीइंग जो कि किसी भी एज का हो, वहीं वीमेन का मतलब है कि कोई भी फीमेल ह्यूमन बीइंग जो कि किसी भी एज की हो। वहीं अगर हम बात करें अब फर्स्ट एसेंशियल एलिमेंट की जो है ह्यूमन बीइंग, तो कहने का मतलब यह है कि जो क्राइम है वो ह्यूमन बीइंग के द्वारा कमिट किया जाना चाहिए, जो रॉन्गफुल एक्ट है वो ह्यूमन बीइंग के द्वारा कमिट किया जाना चाहिए, तभी फर्स्ट एसेंशियल एलिमेंट क्राइम का फुलफिल होगा। किसी नॉन लिविंग थिंग या फिर किसी एनिमल को पर्सन या फिर ह्यूमन की कैटेगरी में नहीं रखा गया है, और ना ही यहाँ पर उस व्यक्ति की बात की गई है जो कि इन्फेंट है, इंसेन है, because उनको जनरल एक्सेप्शंस के तहत क्या मिला हुआ है, कुछ एग्जेम्पशंस मिले हुए हैं, तो इनको यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया गया है। और साथ ही ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जिस व्यक्ति की यहाँ पर बात की गई है वो क्या होना चाहिए, वो लॉ को ओबे करने की लीगल ऑब्लिगेशन के अधीन होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि बाइगैमी का ही हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो ये एक क्राइम है, ठीक है, बट ये मुस्लिम्स के ऊपर अप्लाई नहीं होती है। हालांकि ये क्राइम है बट ये मुस्लिम्स के ऊपर अप्लाई नहीं होती है। तो यहाँ पर मुस्लिम्स क्या है, इसको ओबे करने के लिए लीगल ऑब्लिगेशन के अधीन नहीं आते हैं। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि अगर किसी ह्यूमन बीइंग ने कोई क्राइम कमिट किया है तो वो उसके लिए तभी पनिशेबल होगा जब वो जिस लॉ के तहत पनिशमेंट दी जा रही है उसके अधीन वो लॉ को ओबे करने की लीगल ऑब्लिगेशन के तहत आता है। इसके अलावा आपको ये भी पता होना चाहिए कि कुछ पर्सन ऐसे हैं जिन्हें क्रिमिनल लायबिलिटी से एग्जेम्पशन मिला हुआ है, इम्यूनिटीज़ मिली हुई हैं, लाइक जैसे कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और फॉरेन सोवरेन हो गए, जैसे कि क्वीन हो गई और जैसे कि एम्बेसडर वगैरह हो गए। तो इनको क्या मिला हुआ है, इनको एग्जेम्पशन मिला हुआ है क्रिमिनल लायबिलिटी से। तो यहाँ पे कहने का मतलब यही है कि एक नॉर्मल अडल्ट ह्यूमन बीइंग होना चाहिए जिसके द्वारा कोई क्राइम कमिट किया जाना चाहिए और वो लॉ को ओबे करने के लीगल ऑब्लिगेशन के अधीन होना चाहिए। सेक्शन 11 ऑफ IPC के तहत डिफाइन किया गया है पर्सन टर्म को, और ये जो DEFINITION दी गई है पर्सन की, ये एग्जॉस्टिव नहीं है, ये इंक्लूसिव है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये कहा गया है जैसे कि पर्सन में इंक्लूड होता है कोई भी कंपनी, एसोसिएशन या फिर बॉडी ऑफ पर्सन, चाहे वो इनकॉर्पोरेटेड हो चाहे वो इनकॉर्पोरेटेड ना हो। तो इस तरीके से जैसे कि ये DEFINITION इंक्लूसिव है तो इसके अंदर आर्टिफिशियल या फिर जुडिशियल पर्सन्स भी इंक्लूडेड हैं। तो अगर ये सवाल पूछ लिया जाए कि भाई अगर कोई कंपनी क्राइम करती है तो क्या उसके ऊपर लीगल लायबिलिटी आएगी, क्या उसको पनिशमेंट दी जाएगी, क्या उसको जेल में डाल दिया जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं किया जा सकता है। इसके ऊपर एक केस है, Messrs Syndicate Transport Private Limited, 1965 का केस है। इस केस में ये बात हेल्ड की गई थी बॉम्बे हाई कोर्ट के द्वारा कि भाई जो कंपनी है वो उन क्राइम के लिए गिल्टी हेल्ड नहीं की जा सकती है जो कि किसी ह्यूमन बीइंग के द्वारा किए जा सकते हैं, लाइक जैसे कि rape, bigamy, murder etcetera. Similarly जो कंपनी है वो उन क्राइम के लिए भी गिल्टी हेल्ड नहीं की जा सकती है जो कि डेथ के साथ पनिशेबल है या फिर जो इम्प्रिजनमेंट के लिए पनिशेबल है। कंपनी सिर्फ और सिर्फ उन क्राइम के लिए गिल्टी हेल्ड की जा सकती है जो कि एक्सक्लूसिवली या फिर अल्टरनेटिवली फाइन के साथ पनिशेबल है। तो ये बात हेल्ड हुई थी Messrs Syndicate Transport Private Limited 1965 के केस में। तो दोस्तों ये था आपका क्राइम का पहला इसेंशियल एलिमेंट। क्राइम का सेकंड इसेंशियल एलिमेंट है मेंस रिया या फिर जिसे हम कह सकते हैं गिल्टी इंटेंशन। प्री में बहुत आता है कि क्राइम के निम्नलिखित में से क्या इसेंशियल एलिमेंट नहीं है। ऑप्शन में दे रखा होता है human being, mens rea, actus reus और मोटिव। तो टिक लगाना क्या है, मोटिव। ठीक है, मोटिव नहीं है, mens rea, actus reus, human being और हार्म कॉज होना, ये सब क्या है, क्राइम के इसेंशियल एलिमेंट्स हैं। तो सेकंड इसेंशियल एलिमेंट है मेंस रिया, जिसको गिल्टी इंटेंशन भी कहते हैं। ऐसे पूछ रखा था एक बार एग्जाम में कि मेंस रिया का मतलब क्या होता है, खाली इंटेंशन लिखा था, एक तरफ लिखा था गिल्टी इंटेंशन, एक तरफ लिखा था मोटिव, एक तरफ कुछ और लिखा था। तो आंसर क्या है, गिल्टी इंटेंशन। तो यहाँ पर ये जो टर्म है ये एक लैटिन मैक्सिम से डिराइव हुआ है और वो लैटिन मैक्सिम है,
Actus non facit reum nisi mens sit rea.
इस लैटिन मैक्सिम का मतलब होता है कि guilty intention and guilty act, ये दोनों ही मिलके क्या करते हैं, कॉन्स्टिट्यूट करते हैं क्राइम। इस मैक्सिम का मतलब यही है कि किसी पर्सन को पनिश नहीं किया जा सकता है किसी क्रिमिनल प्रोसीडिंग में, किसी क्रिमिनल नेचर की प्रोसीडिंग में, जब तक कि ये शो ना कर दिया गया हो कि उसने जो एक्ट किया है वो गिल्टी माइंड से किया है। There can be no crime of any nature without mens rea और एन इविल माइंड। ये इस मैक्सिम का मतलब है। कहने का मतलब यही है कि जब तक मेंस रिया नहीं है, इविल माइंड नहीं है, जब तक गिल्टी इंटेंशन नहीं है, तो क्राइम कॉन्स्टिट्यूट नहीं होता है। इस पूरे मैक्सिम के लिए हम अलग से वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम बहुत ही डिटेल में इसको अच्छे से with relevant case laws discuss करेंगे। तो यहाँ से आपने बस ये ध्यान रखना है कि क्राइम का सेकेंड एसेंशियल एलिमेंट है मेंस रिया या फिर इसे हम कह सकते हैं गिल्टी इंटेंशन।
कहने का मतलब यही है कि जब तक कोई कार्य गिल्टी इंटेंशन से नहीं किया जाएगा वो क्राइम की कैटेगरी में नहीं आएगा। ज़रूरी यही है कि जो क्राइम कमिट किया है, जो कोई एक्ट कमिट किया है, उसके मस्तिष्क में दुराशय का होना ज़रूरी है। उसने एक्ट दुराशय से किया हो, इविल माइंड से किया हो, ये ज़रूरी है। बट ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के केस में मेंस रिया हो या ना हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। अगर स्ट्रिक्ट लायबिलिटी वाला कॉन्सेप्ट लगता है किसी एक्ट पर, तो वहां पर कोई पर्सन मेंस रिया से कोई एक्ट कमिट किया है या नहीं किया है, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। किसी पर्सन की गिल्टी इंटेंशन थी या नहीं, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के केस में। तो ये प्री में पूछा गया था कि मेंस रिया का कहाँ पर होना क्राइम को कॉन्स्टिट्यूट नहीं करता है, तो इसका आंसर है जहां पर स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का कॉन्सेप्ट लगता है वहां पर मेंस रिया किसी एक्ट को कमिट करने के लिए होना जरूरी नहीं है। थर्ड इसेंशियल एलिमेंट है क्राइम का एक्टस रिनस या फिर गिल्टी एक्ट। इसको समझने से पहले हम दोबारा से मेंस रिया को समझते हैं। जिससे कि मान लो होता क्या है, एक लड़की बैठी है मेरे सामने, उसने अपनी घड़ी उतार कर, बहुत ही महंगी घड़ी है, टेबल पे रख दी, ठीक है। फिर उस घड़ी को देख के मेरे दिमाग में ये चल रहा है कि यार कितनी अच्छी घड़ी है, काश ये मेरे पास होती, एक काम करती हूँ उसको ना चुरा लेती हूँ, पर ये लड़की जैसी जाएगी ना तब चुराऊंगी। तो मतलब मैं सोच रही हूँ, सोच रही हूँ, सोच रही हूँ, ठीक है, और वो लड़की नहीं गई, मैं सोचती रह गई, मैंने कुछ बाहरी एक्ट नहीं किया, कोई अपनी सोच को कोई मैंने फिजिकल एस्पेक्ट नहीं दिया, तो सिर्फ और सिर्फ मेरे सोचने से, मेरे गिल्टी इंटेंशन से क्या नहीं हो जाती हूँ मैं, अपराधी नहीं हो जाती हूँ, ठीक है। तो अपराध को कंस्टिट्यूट करने के लिए दोनों चीजें जरूरी है, actus reus plus mens rea, guilty act plus guilty intention. यानी कि एक एक्यूज्ड पर्सन को कुछ या तो करना चाहिए ऐसा या फिर कुछ नहीं करना चाहिए ऐसा, जिससे क्या हो, इंजरी हो, यानी कि कोई एक्ट किया गया या फिर कोई ओमिशन, ठीक है, कुछ किया गया या फिर कुछ नहीं किया, जिससे क्या होती है, इंजरी कॉज होती है। तो वो क्राइम को फुल करने वाला थर्ड इसेंशियल एलिमेंट है, that is actus reus, यानी कि कोई एक्ट किया जाना विद गिल्टी इंटेंट। तो एक्ट फॉलो करता है गिल्टी इंटेंशन को। कोई एक्ट तभी क्राइम कहलाएगा जब दोनों के दोनों हो, गिल्टी इंटेंशन भी हो और गिल्टी एक्ट भी किया गया हो, तभी वो क्राइम कहलाएगा। ये इंपॉर्टेंट चीज आपने ध्यान रखनी है। और जो गिल्टी इंटेंशन है, किसी पर्सन के दिमाग में जो गलत ख्यालात आए हैं, उन गलत ख्यालातों के अकॉर्डिंग क्या किया जाना चाहिए, एक्ट किया जाना चाहिए, तभी वो क्राइम में क्या हो जाएगा, तब्दील हो जाएगा। तो ये है आपका थर्ड इसेंशियल एलिमेंट क्राइम का। अब फोर्थ इसेंशियल एलिमेंट है कि जो एक्ट किया गया है विद गिल्टी इंटेंशन, ठीक है, उससे क्या होना चाहिए, उससे कोई इंजरी होनी चाहिए। यानी कि हम ये कह सकते हैं अगर गिल्टी माइंड था और गिल्टी एक्ट किया भी गया था, ठीक है, फिर इंजरी अकर नहीं होती है तो इस चीज को क्राइम की कैटेगरी में नहीं रखा जाएगा। इंजरी किसी भी तरीके की हो सकती है, कोई रेपुटेशन को इंजरी हुई हो, शरीर को इंजरी हुई हो, संपत्ति को कोई अवैध रूप से इंजरी कारित की गई हो, किसी भी तरीके की इंजरी हो सकती है। आप देख सकते हो सेक्शन 44 ऑफ IPC में इंजरी की DEFINITION दी गई है, वहां से आप इस चीज को इन्फर कर सकते हो। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि क्राइम को कंस्टिट्यूट करने के लिए चार इसेंशियल एलिमेंट होते हैं। पहला तो यही कि भाई जो क्राइम है वो एक ह्यूमन बीइंग के द्वारा किया जाना चाहिए। दूसरी चीज ये है कि भाई उस क्राइम से किसी दूसरे पर्सन को, किसी दूसरे को क्या होनी चाहिए, इंजरी होनी चाहिए, कोई हार्म होना चाहिए, कोई हर्ट होना चाहिए। वो किसी भी तरह की इंजरी हो सकती है, रेपुटेशन को लेकर इंजरी हो सकती है, शरीर को लेकर, संपत्ति के संबंध में इंजरी हो सकती है, व्यक्ति के मानसिकता को आपने इंजरी पहुंचाई, इस तरह की भी इंजरी हो सकती है। तो इंजरी कॉज की गई हो। और ये इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई एक्टस रिनस हुआ हो, यानी कि गिल्टी एक्ट किया गया हो विद गिल्टी इंटेंशन, ठीक है। तो इस तरीके से आपका एक क्राइम कब कंस्टिट्यूट होता है, जब ये चारों एलिमेंट उसमें होते हैं। बट कुछ एक्सेप्शन ये हैं कि भाई जो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी होती है उसके केस में सिर्फ और सिर्फ इतना काफी है कि एक्टस रिनस हुआ है, गिल्टी एक्ट किया गया है, ठीक है। गिल्ट को इस्टेब्लिश करने के लिए एक्टस रिनस ही काफी है, मेंस रिया की जरूरत नहीं है, बुरा आशय होने की जरूरत नहीं है। In the case of strict liability ये कह सकते हैं कि स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के केस में स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का सिद्धांत जो है वो ये कहता है कि भाई चाहे मेंस रिया हो या ना हो, ठीक है, आपने एक्टस रिनस किया है, गिल्टी एक्ट किया है, चाहे आपके दिमाग में दुराशय हो या ना हो, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। माना यही जाएगा कि भाई इस गिल्टी एक्ट को कमिट करने के पीछे आपका मेंस रिया था। In the case of strict liability ये प्रिज्यूम किया जाता है, मेंस रिया होना जरूरी नहीं होता है। I hope आपको ये चारों इसेंशियल एलिमेंट क्लियर हो गए होंगे। ये चीज आपने ध्यान रखनी है कि कोई एक्ट या फिर कोई ओमिशन तभी क्राइम कहलाएगा जब वो एक्ट या फिर ओमिशन किसी लॉ के द्वारा क्या होगा, पनिशेबल होगा, अदरवाइज नहीं। अब हम अगर बात करें क्राइम की वेरियस स्टेजेस की, तो टोटल क्राइम की चार स्टेजेस हैं। क्राइम यानी कि अपराध की चार अवस्थाएं हैं। पहली अवस्था है इंटेंशन टू कमिट क्राइम, यानी कि अपराध करने का आशय। दूसरी है प्रिपरेशन टू कमिट क्राइम, यानी कि अपराध करने की तैयारी। तीसरी है अटेम्प्ट टू कमिट क्राइम, यानी कि अपराध करने का प्रयास। चौथी है कमीशन, यानी कि अपराध की पूर्णता। इन सभी स्टेजेस को अब हम बारी बारी से डिस्कस करेंगे। क्राइम को कमिट करने की फर्स्ट या फिर ऐसा कह सकते हैं इनिशियल स्टेज क्या है, इंटेंशन है। और इस स्टेज को पनिशेबल नहीं माना गया IPC के तहत। इसको हम एक एग्जाम्पल से पढ़ेंगे जो कि लॉर्ड कैनी ने दिया था। मुझे इस एग्जाम्पल को पढ़ के बहुत हंसी आती है कभी कभी।
तो इसमें हुआ क्या था कि जो एक पर्सन है वो क्या करता है, इस इंटेंशन से कि जो क्लब स्टैंड में अम्ब्रेला रखा है उसको चुराने की इंटेंशन से उसको उठाता है, अपने घर पर लेकर जाता है और फिर जब वो देखता है उस अम्ब्रेला को तो वो उसी का अम्ब्रेला होता है, ठीक है। तो इस सिचुएशन में उसके ऊपर क्रिमिनल लायबिलिटी इम्पोज नहीं की जा सकती है। हालांकि उसकी इंटेंशन तो अम्ब्रेला चुराने की ही थी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ मेंसरिया होने की वजह से क्रिमिनल आइडिया ऑफ स्टीलिंग, चुराने का ये जो क्रिमिनल आइडिया था उसके दिमाग में, सिर्फ इसकी वजह से उसको क्या नहीं किया जा सकता है, पनिश नहीं किया जा सकता है, उसके ऊपर क्रिमिनल लायबिलिटी नहीं थोपी जा सकती है, क्योंकि ये एक एक्ट के रूप में रिजल्ट नहीं हुआ, क्योंकि इसका परिणाम कोई एक्ट नहीं हुआ, ठीक है, इसको कोई फिजिकल रूप नहीं दिया गया यहाँ पर, because उसने अपनी ही अम्ब्रेला तो चुराई है, भले ही उसे नहीं पता था कि वो उसी की अम्ब्रेला वो चुरा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई ओवर्ट एक्ट नहीं हुआ है, उसका इंटेंशन एक्ट में तब्दील नहीं हो पाया है, तो इस वजह से उसका इंटेंशन पनिशेबल नहीं है, क्योंकि जब तक कि कोई इंटेंशन, कोई गिल्टी इंटेंट आप ओवर्ट एक्ट में नहीं तब्दील कर देते हैं तब तक वो पनिशेबल नहीं होती है। इसलिए ये बार बार मैं आपको बता रही हूँ कि एक्टस रिनस एंड mens rea ये दोनों ही मिलकर क्राइम को क्या करते हैं, क्राइम को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। ये दोनों अगर होते हैं तभी। नेक्स्ट स्टेज की अगर हम बात करें अब, तो नेक्स्ट स्टेज है प्रिपरेशन टू कमिट क्राइम, यानी कि क्राइम करने की तैयारी, ठीक है। लाइक किसी भी तरीके से हम डिज़ाइन वगैरह बना रहे हैं कि हम ऐसे ऐसे करेंगे, ऐसे ऐसे करके हम तैयारी कर रहे हैं कि हम लाइक जैसे कि मैं ये इंटेंशन कर रही हूँ कि मेरी कोई फ्रेंड है, मैं उसको पॉइजन दे के मारना चाहती हूँ, तो फिर मैंने क्या किया, मैंने ये सोचा कि पहले मैं मेडिकल शॉप पर जाऊँगी और फिर वहाँ से, ये तो मेरी गिल्टी इंटेंशन थी पहले, ठीक है, मैंने सोचा कि मैं मेडिकल शॉप पर जाऊँगी, वहाँ से साइनाइड वगैरह खरीदूंगी और फिर उसके बाद मैं उसको दे दूंगी, ठीक है, उसको पिला दूंगी किसी भी तरीके से, ठीक है। तो पहले मैंने इतना सोचा, ये मेरी गिल्टी इंटेंट थी। फिर इसके बाद क्या किया मैंने, प्रिपरेशन की। प्रिपरेशन कैसे की, मैं गई खुद मेडिकल स्टोर पे गई, वहाँ से मैंने पॉइजन खरीदा, ठीक है। पॉइजन खरीदने के बाद मैं अपनी फ्रेंड के पास गई, ठीक है, मेरे पर्स में पॉइजन रखा था, मैं गई अपनी फ्रेंड के पास, फिर मैंने फिर उससे बात वगैरह की, फिर उससे जब मैंने बात की, इतने में बात वगैरह हुई और हमारी क्या हुई, जो भी आपसी मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो दूर हो गई। फिर उसके बाद मैंने सोचा यार ये मैं क्या करने जा रही थी यार, ऐसा अच्छी मैं बहुत ही अपने दिमाग में सोचने लगी यार मैं तो गलत काम करने जा रही थी, ऐसा नहीं करना चाहिए मुझे, मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ, उसको कैसे मार सकती हूँ। मैंने वहाँ उसको पोटेशियम साइनाइड नहीं पिलाया, बट मैंने प्रिपरेशन किया। तो सिर्फ प्रिपरेशन करने से क्या नहीं हो जाता है, ऑफेंस क्रिएट नहीं होता है, क्राइम क्रिएट नहीं होता है। ये सेकेंड स्टेज है क्राइम की, प्रिपरेशन करना सेकेंड स्टेज है। इसके बाद स्टेज आती है अटेम्प्ट करने की। फिर उसके बाद अगर मैं कोशिश करती हूँ उसको पॉइजन पिलाने की, लाइक मैंने उसको सब्जी में मिलाकर दे दिया पॉइजन और वो सब्जी नहीं खाई, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने कोशिश की, ठीक है, ये अलग चीज़ हो गई। फिर उसके बाद अगर वो सब्जी खा लेती है, ठीक है, खाने के बाद क्या हो जाएगा, वो मर जाएगी। तो जैसे उसने सब्जी खाई, ठीक है, तो फिर क्या हो गया, यहाँ पर मेरा जो गिल्टी इंटेंट था पहला, स्टेप जो था क्राइम का वो कंप्लीट पहले हो गया था, फिर उसके बाद मैंने प्रिपरेशन की, पॉइजन वगैरह खरीदा तो प्रिपरेशन कंप्लीट हो गई। फिर उसके बाद मैंने क्या किया, सब्जी में मिला दिया, ठीक है, जहर वगैरह जो भी था। फिर ये क्या किया मैंने, यहाँ पर कोशिश की है उसको मारने की, अगर वो नहीं खाई तो फिर क्या हो गया, ये कोशिश ही रह गई, ठीक है। अगर जैसे ही उसने खा लिया, ठीक है, पॉइजन, तो फिर क्या हो गया, मेरा क्राइम कंप्लीट हो गया। तो इस तरीके से ये स्टेजेस है क्राइम की। तो अभी हम प्रिपरेशन पर हैं, तो प्रिपरेशन सिर्फ और सिर्फ प्रिपरेशन करना, ठीक है, क्राइम की पनिशेबल नहीं है। जैसे कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल दे रखा है कि एक पर्सन एक व्यक्ति को मारने के लिए क्या करता है, एक पिस्तौल वगैरह खरीदता है, फिर वो उस जगह जाने के रेलवे टिकट खरीदता है जहां मर्डर किया जाना है, ठीक है। लेकिन इतना ही करना, ये जस्ट प्रिपरेशन है, जब तक कि वो जाकर उसको मार ना दे, ठीक है, तब तक, या फिर वो पिस्तौल उसके सामने रखकर खड़ा है, उसको मारने की कोशिश कर रहा है और वो नहीं मर पाया, ठीक है, तो तब वो हो जाएगा अटेम्प्ट। लेकिन जैसे उसको गोली लग जाती है तो फिर वो क्या हो जाएगा, वो पूरा क्राइम कमिटी हो जाएगा। तो यहाँ पर जस्ट उसने प्रिपरेशन की है, उसने पिस्तौल खरीदी है और उसने रेलवे के टिकट खरीदे हैं, बट वो नहीं गया, ठीक है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि कई बार ऐसा होता है कि प्रिपरेशन करने के बाद भी इंसान क्या हो जाए, रुक जाए, इंसान ये सोचे कि नहीं मैं नहीं करूंगा, ये गलत चीज़ है। तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ प्रिपरेशन करना क्या माना गया है, पनिशेबल नहीं होता है। लेकिन कुछ ऐसे केसेस हैं IPC में जहां पर अगर आप प्रिपरेशन भी करते हो तो फिर क्या हो जाएगा, आपको दंड मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर सेक्शन है, सेक्शन 122 ऑफ IPC, जहां पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट अगर आप वॉरवेज करने के लिए अगर आप प्रिपरेशन करते हैं then ये क्या हो जाएगा, ये आपके ऊपर क्रिमिनल लाइबिलिटी इंपोज करने के लिए काफी होगा। इसी तरीके से सेक्शन 126 एंड सेक्शन 399, इन सेक्शन के तहत जो ऑफेंस डिफाइन है उनके लिए अगर आप प्रिपरेशन करते हैं तो वो क्या है, पनिशेबल है। क्राइम की थर्ड स्टेज है अटेम्प्ट। लाइक हमने गिल्टी इंटेंट रखा, दिमाग में हमारे गिल्टी इंटेंशन था, फिर उसके बाद हमने प्रिपरेशन भी कर लिया, then उसके बाद क्या हुआ, हमने क्या किया, हमने क्राइम को अंजाम देना चाहा, लेकिन कुछ परिस्थितियों की वजह से हम उसमें चूक गए, ठीक है। तो ये चीज कहाँ फॉलो जाएगी, ये अटेम्प्ट में फॉलो जाएगी। यानी कि आपने कोशिश की है क्राइम करने की, आपने क्राइम करने का क्या किया है, प्रयत्न किया है। लाइक कोई भी पर्सन किसी ऐसे एक्ट को अगर नोइंगली करता है तो इसको हम ये कहते हैं कि भाई उसने क्या किया है, प्रयत्न किया है, उसने अटेम्प्ट किया है, वो भी तब जब वो किसी वजह से उसको पूरा कंप्लीट करने में क्या हो जाता है, चूक जाता है, परिस्थितियां ऐसी हो जाती हैं कि वो चूक जाता है। इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि जो एक अटेम्प्ट होता है वो क्राइम को कमिट करने के लिए डायरेक्ट मूवमेंट होता है after the preparation has been made. जैसे आपने प्रिपरेशन कर ली उसके बाद आपने डायरेक्ट मूवमेंट किया क्राइम को कमिट करने का, लेकिन जस्ट because of circumstances आप उसमें फेल हो गए, ठीक है, परिस्थितियां ऐसी थी कि आपकी इच्छा के विपरीत आप उसमें क्या हो गए, फेल हो गए, तो ये क्या हो जाएगा, ये अटेम्प्ट की कैटेगरी में फॉल हो जाएगा। लाइक IPC में बहुत से ऐसे अपराध हैं जिनका प्रयत्न करना, जिनको अटेम्प्ट करना क्या है, अपराध माना गया है। जैसे कि IPC के सेक्शन 307 में अटेम्प्ट टू मर्डर दिया गया है, उसी तरीके से आगे दिया गया है सेक्शन नंबर 308 में attempt to commit culpable homicide, section 309 में दिया गया है attempt to commit suicide, 393 of IPC में दिया गया है अटेम्प्ट टू कमिट रॉबरी। वहीं सेक्शन 398 में दिया गया है provision attempt to commit robbery और dacoity when armed with deadly weapon. और वहीं अगर हम बात करें सेक्शन 511 की, वहां पर भी आपके ऑफेंस को कमिट करने वाले अटेम्प्ट्स की बात की गई है। ऐसे ऑफेंसेस के अटेम्प्ट की बात की गई है जिनका IPC में एक्सप्रेसली प्रोविजन नहीं दिया गया है, एक्सप्रेसली जो प्रोवाइडेड नहीं है उनके अटैम्प्ट की बात कहां पर की गई है, सेक्शन 511 में। जब हम इस सेक्शन को पढ़ेंगे तो हम इसको बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। लाइक जैसे कि 511 में एक एग्जाम्पल दिया गया है कि जो एक ए पर्सन है वो बी की पॉकेट में उसकी जेब काटने के इंटेंशन से क्या करता है, हाथ डालता है, ठीक है, बट उसकी पॉकेट तो खाली होती है। तो यहाँ पर क्या किया है उसने, अटैम्प्ट टू कमिट थेफ्ट किया है, यानी कि चोरी करने का प्रयास किया है, तो वो आपका सेक्शन 511 के तहत अटैम्प्ट का क्या होगा, दोषी माना जाएगा। तो अब अगर हम बात करें अपराध की फाइनल स्टेज की, लास्ट स्टेज की, तो वो है कमीशन ऑफ अ क्राइम, यानी कि अपराध का पूर्ण होना। इसको ऐसा कहते हैं कि ये अपराध की चौथी स्टेज है, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि अंतिम अवस्था है अपराध की। किसी अपराध के पूर्ण होने पर, ठीक है, जैसे ही अपराध क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, तो अपराधी क्रिमिनल लायबिलिटी के अधीन आ जाता है, ठीक है, उसके ऊपर क्रिमिनल लायबिलिटी इंपोज की जाएगी। IPC के तहत अगर कोई ऑफेंस का उसने कमीशन किया है तो फिर वो क्या होगा, पनिशेबल होगा, उसको पनिशमेंट मिलेगी। तो कमीशन क्या है, फाइनल स्टेज है, जब आपने इंटेंशन किया था, गिल्टी इंटेंशन, उसके बाद आपने क्या किया, गिल्टी इंटेंशन के बाद आपने प्रिपरेशन किया, फिर उसके बाद आपने कोशिश की थी, लेकिन अगर आप चूक गए, लाइक जैसे कि आपने क्राइम करना चाहा था लेकिन अगर आप चूक गए उसमें, तो आप अटेम्प्ट में फॉलो जाएंगे, और अगर आप नहीं चूके तो फिर आप क्या कर दिए हो, क्राइम को कंप्लीट कर दिए हो। इस तरीके से आपने क्या कर दिया है, एक क्राइम कंप्लीट कर दिया है। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि अगर एक एक्यूज्ड क्या हो जाता है, सक्सेसफुल हो जाता है क्राइम को कमिट करने में, ठीक है, अटैम्प्ट अगर वो कर रहा था, उसने जो कोशिश करी क्राइम करने की, उसमें अगर वो फेल नहीं होता है तो इस तरीके से ये कहा जाएगा कि भाई उसने क्या कर दिया, क्राइम कमिट कर दिया। लेकिन अगर वो फेल हो जाता है क्राइम को कमिट करने में, तो तब वो अटैम्प्ट में गिल्टी हो जाएगा, ठीक है, कि उसने कोशिश की थी अटैम्प्ट करने की, लेकिन अगर वो अटैम्प्ट में अपने फेल नहीं होता है तो फिर वो कंप्लीट ऑफेंस का क्या हो जाएगा, गिल्टी हो जाएगा। तो ये सारी स्टेजेस थी क्राइम की। I hope आपको ये वीडियो आज की पसंद आई होगी। IPC की नेक्स्ट वीडियो होगी इस मैगजीन के ऊपर। इस मैगजीन को हमने बहुत अच्छे से डिस्कस करना है क्योंकि आपके मेंस में बहुत आता है और इसमें बहुत सारे लैंडमार्क केसेस हैं mens rea के संबंध में हैं, जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो हमारी इसके ऊपर होगी। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। INDIAN EVIDENCE ACT हम पूरा पढ़ा चुके हैं। INDIAN EVIDENCE ACT की अगर आपको वीडियोस चाहिए सारी की सारी तो उसकी प्लेलिस्ट की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। IPC की सारी वीडियो चाहिए तो उसकी प्लेलिस्ट की लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। और साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि ई बुक हमने बनाई है INDIAN EVIDENCE ACT के अपने जितने भी लेक्चर हैं हमारे सेक्शन 17 से लेकर सेक्शन 167 तक के, उन सबकी हमने एक ई बुक बना दी। अगर आपको परचेस करनी है तो उसका प्राइस सिर्फ और सिर्फ 100 रुपये है। उसको परचेस करने के लिए आपने क्या करना होगा, मेरे ईमेल एड्रेस पर मुझे मेल करना होगा। ईमेल एड्रेस मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, यहाँ पर भी मैं बता देती हूँ। मेरा ईमेल एड्रेस है znt70600@gmail.com। तो यहाँ पर आप मुझे मेल करना कि मैम हमें Evidence के नोट्स चाहिए, तो वहाँ पर मैं आपको बता दूंगी कैसे आपने उस ई बुक के लिए पे करना है। Then मैं आपको ई बुक वहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।